हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे अपने चैनल ROOFTOP Goat Farm पर। इस चैनल के माध्यम से हमारी ये कोशिश रहती है कि बकरी पालक भाइयों तक बकरी पालन की सही, सटीक और साइंटिफिक जानकारी पहुंचाई जाए। हमारे बहुत से बकरी पालक भाई बकरियों को या बकरे को किसी फेस्टिवल के लिए तैयार करना चाहते हैं तो अक्सर उनके मन में ये डाउट होता है कि किस तरह का, कौन सी ब्रीड का, कितने उम्र का, कौन से कलर का या किस वज़न का बच्चा ख़रीदें, जिससे उन्हें कम लागत पर अधिक मुनाफा हो। किसी भी बिज़नेस में हमें अगर सक्सेसफुल होना है तो हमारा जो इन्वेस्टमेंट है उसका रिटर्न हमें कम टाइम में अच्छा मिलना चाहिए। इसी तरह बकरी पालन में भी हमें ऐसे बच्चों के ऊपर इन्वेस्ट करना है जिनसे हमें रिटर्न जल्दी और अच्छा मिल सके। कई बार पशुपालक भाई जानकारी के अभाव में ऐसे बच्चे खरीद लेते हैं जो पहले से ही कुपोषण का शिकार होते हैं, उनका फार्म पे अच्छा डेवलपमेंट नहीं हो पाता। जो पैसा और समय उन्होंने पशु के ऊपर इन्वेस्ट किया है वो बेकार होता है, उसका कोई रिटर्न नहीं मिलता। अगर आप बकरीद के लिए जानवर को तैयार करना चाहते हैं चाहते हैं कि बच्चे ख़रीदूं, उन्हें तैयार करके फेस्टिवल के ऊपर बेचूं, इस मॉडल में हमें दोगली ब्रीड के बच्चे लेने चाहिए, जिसमें बाप जो हो कोई अच्छी बड़ी ब्रीड का हो और फीमेल जो हो वो कोई छोटी ब्रीड की होगी तब भी चलेगा। इसका फ़ायदा हमें ये मिलेगा, अगर हम किसी छोटी नस्ल का बच्चा ख़रीदते हैं तो उसकी खुराक पे जो खर्च आएगा उसमें वो 35 से 40 केजी का तैयार होगा। यही खुराक हम दोगले बच्चे को अगर देंगे तो वो 50 से 70 किलो तक हो जाएगा। अगर हम उसको किलो में कैलकुलेट करें तो 12 से 15 हज़ार एक जानवर में हमें सेविंग होगी। मैं आपको ये नहीं सजेस्ट करूँगा कि बहुत हाई ब्रीड का जानवर बकरीद के लिए तैयार करें, क्योंकि उसका रेट मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। अब आते हैं इस पॉइंट की ओर कि हमें क्या देखना चाहिए एक बच्चे की परचेजिंग के टाइम। हमें कभी भी बहुत छोटा बच्चा दो से तीन महीने का नहीं लेना चाहिए, क्योंकि वो पूरी तरह माँ के दूध पे डिपेंड होता है, उसे चारा पकड़ने में टाइम लगता है। कई बार बच्चों की मोर्टेलिटी का कारण यही बनता है। हमें पाँच से आठ महीने का बच्चा प्रेफर करना चाहिए, क्योंकि इस एज के बच्चे में डेवलपमेंट दिखने लगता है। अगर हमें थोड़ा भी बकरी पालन का अनुभव है तो हम पाँच से आठ महीने के बच्चे की ग्रोथ देख के ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये साल भर में कितना वेट गेन कर लेगा और पाँच से आठ महीने का बच्चा उसकी इम्यूनिटी भी थोड़ी स्ट्रांग हो जाती है, वो बीमार भी कम पड़ता है। सबसे पहले बच्चे का फेस देखना चाहिए। फेस की क्वालिटी नर मॉडल होनी चाहिए, उसका नकोड़ वगैरह, कान, सींग, आँखें अच्छी होनी चाहिए, इससे हमें बेचने के टाइम कोई दिक्कत ना आए। हमें ये कोशिश करनी चाहिए जो बच्चा हम ख़रीद रहे हैं उसकी टांगें लंबी हों, खुर का साइज़ मोटा हो, टांगें सीधी हों, इससे बच्चे का वेट गेन होने में काफ़ी मदद मिलती है। लंबी दुम का बच्चा भी हमें प्रेफर करना चाहिए। बच्चे का बॉडी स्कोर भी हम देख लें, बहुत दुबला पतला बच्चा भी ना लें। कई बार ऐसे बच्चे कुपोषण का शिकार होते हैं, इनका ग्रोथ होना बहुत मुश्किल हो जाता है। बच्चे की कमर पे अगर हम हाथ रखेंगे तो हमें ये अंदाज़ा होगा कि उसकी बोन की चौड़ाई क्या है। मजबूत हड्डी का और मोटी हड्डी का बच्चा ही लेना चाहिए। बच्चे के दांत देख के भी उसके उम्र का अंदाज़ा हम लगा सकते हैं। अगर दांत बिल्कुल बारीक हैं तो बच्चा बिल्कुल खीरा है। कई बार दांत के बीच में गैप आने लगता है तो उससे ये पता चलता है कि बच्चा जल्द ही दांत तोड़ने वाला है। चुस्त दुरुस्त बच्चे का चुनाव करें, बीमार बच्चा लेने से बचें। ये भी देख लें कि पशु के शरीर पे किसी तरह का घाव ना हो, पशु के शरीर पे अच्छी शाइनिंग हो, पशु के खाल को खींच के देख लें पशु का हाइड्रेशन लेवल सही है या नहीं। हम अपने फार्म के ऊपर पाँच से आठ महीने के बच्चे को खस्सी करते हैं, जिससे उसका यूरिनरी ट्रैक जो है प्रॉपरली डेवलप हो जाए। इससे पेशाब रुक जाने की समस्या भी कम हो जाती है। पशु को अच्छी तरह चला फिरा के देख लें, किसी पैर में कोई लंगड़ापन ना हो। कई बार पशु के सीने पे घाव होते हैं, ऐसे घाव काफ़ी पैसा और समय दोनों ले लेते हैं। हो सके तो क्वालिटी के ऊपर हम पैसे लगाएं, क्योंकि क्वालिटी के जानवर आसानी से और अच्छे रेट में बिक जाते हैं। आशा करता हूं इस वीडियो में दी गई जानकारी से आप लोग संतुष्ट होंगे। बकरी पालन की सही, सटीक और साइंटिफिक जानकारी हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. Please like, share and comment.